हेलो दोस्तों, अगर आप भी इस प्रकार के इमेज क्रिएट करना चाहते हैं, वो भी फ्री एक क्लिक में आप ऐसा फोटो एडिट कर पाएंगे नाम और अपने फेस के साथ, जो कि टी शर्ट पर आपका नाम विशाल जो भी रहेगा दोस्तों यहाँ डाल सकते हैं और राम लक्ष्मण के साथ ऐसा फोटो अपना क्रिएट कर सकते हैं, इसमें अपना फेस लगा सकते हैं, बिल्कुल फ्री एक क्लिक में ऐसा क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर क्रिएट करना सीखना है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों, उसको क्रिएट करने के लिए सिंपल सी आपको क्या करना होगा, तो आपको क्रोम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद ओपन कर लेने के बाद दोस्तों सिंपल सी आपको उस साइड का नाम लिखना है जिस साइड से इमेज क्रिएट करना है दोस्तों। तो उस साइड का नाम है Bing image Creator, जो कि ऊपर में लिख रहा है दोस्तों, ओपन भी हो गया साइड। सिंपल से जो फर्स्ट वाला साइड है दोस्तों इमेज क्रिएटर विथ बिंग वाला, उस पर टच करके आप उस साइड को ओपन कर लेना है। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल जाएगा दोस्तों। सबसे पहले यहाँ इमेज क्रिएट करने से पहले आपको एक आईडी लॉगिन करना पड़ता है जीमेल से, जो कि मैं थ्री लाइन के ऑप्शन पर जो राइट साइड में है दोस्तों टच करके दिखा देता हूँ। जैसे मेरा आईडी राम नाम से लॉगिन है दोस्तों। अगर आपको आईडी लॉगिन करने में तकलीफ यानी दिक्कत हो रही है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक डाला हूँ मैंने, उसमें मैं बताया हूँ आपको microsoft bing का आईडी लॉगिन कैसे किया जाता है। तो दोस्तों आप उस वीडियो को जाकर देख लीजिए और आप आईडी लॉगिन कर लीजिए, जिससे आपका भी फोटो क्रिएट हो सके। अगर आप खुद से कर लेते हैं एक जीमेल डालकर तो अच्छी बात है दोस्तों। तो सिंपल सी आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ कुछ टेक्स्ट डालने के लिए बोल रहा है, वो भी बोल रहा है किस प्रकार का इमेज चाहिए और कैसा किस नाम से चाहिए, जो कि ऑलरेडी मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से आप देखकर यहाँ फिलअप कर देना, बट आपका नाम वगैरह चेंज करना होगा। वो भी मैं कॉपी करके रखा हूँ, अभी आपके सामने यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, जो कि पेस्ट भी कर दिया। देखिए दोस्तों मैंने कैसे प्रॉम्प्ट टेक्स्ट लिखा हूँ, जो कि आप को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये भी प्रॉम्प्ट टेक्स्ट मिल जाएगा, जो कि ईयर्स में डाल दिया हूँ, अठारह ईयर्स उम्र डाल दिया हूँ, अपने हिसाब से अपना उम्र डाल देना। उसके बाद देखिए दोस्तों फ्रेम डाल दिया हूँ, फ्रेम में फोटो चाहिए। उसके बाद यहाँ राम सीता एंड लक्ष्मण का जी का फोटो के साथ चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ डाल दिया हूँ विशाल, ऐसे करके मैं नाम डाल दिया हूँ विशाल। यहाँ अगर मैं नाम राम भी डाल देता दोस्तों, देखिए राम डाल देता हूँ, मेरा नाम राम हुआ दोस्तों, ऐसे करके राम डाल दिया। उसके बाद सिंपल से आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ क्रिएट पर टच करके आप उसको क्रिएटिंग में भेज देना, मतलब कि आपका फोटो क्रिएटिंग होने लगा। कुछ ही देर के बाद आपको सामने चार फोटो बन के आ जाएगा, तो कुछ देर वेट कर लेना है दोस्तों। तो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने चार फोटो प्रोफेशनल तरीका से बन के आ गया दोस्तों। कुछ देर वेट करने के बाद इसमें आप फुल स्क्रीन करके देख सकते हैं। इसमें देखिए मेरा नाम भी राम यहाँ पर फ्रेम पर लिखा गया है दोस्तों। आप, आप जो भी नाम डालिएगा यहाँ टेक्स्ट हो जाएगा। तो ऐसे करके अपना फोटो क्रिएट कर सकते हैं। और डाउनलोड सिंपल से आपको करना, जिसको जिस फोटो को डाउनलोड करना चाहिएगा यहाँ से थ्री डॉट के आइकन पर टच करके सिंपल से आपको उसको डाउनलोड भी कर लीजिएगा, जो कि डाउनलोड भी हो गया। यहाँ से कट कर देते हैं दोस्तों। सिंपल से आपको इसमें कोई भी चार फोटो में से आपको कोई अच्छा नहीं लग रहा है तो सिंपल से आपको क्रिएट पर टच कीजिएगा तो और चार फोटो आ जाएगा। तो मान लीजिए आप तो फोटो क्रिएट कर लिए, बट आप उसको फेस लगाना चाहते हैं, उस फोटो में अपना फेस खुद का लगाना चाहते हैं, वो भी समझ में नहीं आना चाहिए। तो उसके लिए आपको सिंपल से एक साइड है उसको सर्च करने के लिए सिंपल से उसका साइट का नाम है रीमेकर एआई, उस साइट को सर्च कर लेना है, जो कि मैंने सर्च कर लिया। उसके बाद आपके सामने साइट ओपन हो गया। जो फर्स्ट वाला साइट है दोस्तों उसको ओपन कर लेना है, रीमेकर ए वाई एल को, जो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो गया। उसके बाद नीचे में स्क्रॉल कर कर चले आना है दोस्तों। उसके बाद यहाँ लिखा गया है फेस स्वीप नाउ, उस पर टच कर देना है। सिंपल सी आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आपके सामने कुछ देखिए ऊपर में दो ऑप्शन देगा, यहाँ देगा दोस्तों स्वीप फेस, एक मल्टीपल से, मतलब कि ग्रुपिंग फोटो के लिए sweep face, sorry grouping photo के लिए मल्टीपल फेस और सिंगल फोटो के लिए स्वीप फेस। तो सिंपल से आपको सिंगल फोटो के फेस एडिट करना है। तो उसके लिए सिंपल से आपको क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ अपलोड इमेज पर जाकर उस इमेज को अपलोड करना है जिस इमेज का आप फेस चेंज करना चाहते हैं। तो मान लीजिए मैं बहुत सारे इमेज को डाउनलोड करके रखा हूँ, तो मान लीजिए आपके सामने ही डाउनलोड किए, मतलब कि इसको ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद डन पर क्लिक कर देता हूँ, उसका फेस चेंज करना चाहता हूँ और नीचे में उस फेस उस फोटो को ऐड करना है जिस फोटो का आप फेस लगाना चाहते हैं उस फोटो में। तो सिंपल से उसको भी मैं अपलोड कर देता हूँ अपने गैलरी में जाकर। तो फाइनली दोस्तों इस फोटो का फेस लगाना चाहता हूं, जो कि मैं उसी फोटो को अपलोड कर दिया। उसके बाद यहाँ स्वेप पर टच कर देना है। उसके बाद यहाँ रीडिंग होने लगा sweep face with the one click, मतलब वन क्लिक में कुछ ही देर के बाद आपका फेस लगकर रेडी हो जाएगा। तो कुछ देर वेट कर लेना है दोस्तों। तो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने फेस लगकर, यानी कि मेरा फेस लगकर उस फोटो में आ गया है। आप भी यहाँ से देख सकते हैं फुल स्क्रीन करके फेस चेंज हो गया। सिंपल से आपको डाउनलोड यहाँ से कर लेना है दोस्तों, डाउनलोड भी हो गया। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। अगर कोई मन में डाउट होगा दोस्तों तो कमेंट एक प्यारा सा कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय श्री राम।